नमस्कार। Now India reject Turkey's BRICS membership bid. तो यहाँ पे news आ रहा है, खबर आ रहा है कि India जो है वो रिजेक्ट कर दिया है turkey जो brics membership चाहता था कि brics membership में हम ज्वाइन हो जाएं, वो turkey का रिजेक्ट कर दिया गया है India की तरफ से। ऐसा कहना है, बहुत सारे यहाँ पे आर्टिकल में पब्लिश किया जा रहा है। पर एग्जैक्टली हुआ क्या है इसी बारे में आज हम वीडियो में बात करने वाले हैं, किस कारण से India जो है रिजेक्ट किया गया है। और वहाँ brics का नियम है कि अगर पांच brics मेन पांच देश जो brics के हैं मिल के जो brics बना है, उसमें से अगर किसी ने भी पुल आउट किया, किसी ने भी वोट नहीं किया उसको इन, इसमें ज्वाइन करने के लिए, तो वो ज्वाइन नहीं हो पाएगा। तो ऐसा कहा जा रहा है India के द्वारा रिजेक्ट कर दिया गया है turkey को। Bharat ने turkey को brics में नहीं होने दिया शामिल। जर्मन अखबार के दावे पर पूर्व राजनयिक ने क्या कहा? turkey नेटो का सदस्य देश, आपको मालूम होना चाहिए कि turkey जो है वो एक तरफ जो उसका देश है वो लगता है यूरोप की तरफ और एक मिडिल ईस्ट की तरफ लगता है। तो turkey जो है वो बहुत पहले से नेटो का मेंबर रहा है और अभी भी है। turkey नेटो का सदस्य है। ऐसे में पश्चिमी विरोध संगठन माने जाने वाले brics की बैठक में turkey के राष्ट्रपति erdogan की मौजूदगी को लेकर यूरोप के कई देशों ने आपत्ति जताई। अभी brics सम्मेलन हुआ था बाईस तेईस अक्टूबर को, तो वहीं पे जो है erdogan भी गए हुए थे brics सम्मेलन में। तो इसी चीज से जो है वेस्ट देश पूरे खफा है इनसे। हालांकि turkey को brics संगठन की सदस्यता हासिल नहीं हुई है और एक जर्मन अखबार बाइल्ड में दावा किया जा रहा है कि turkey के brics में शामिल होने का विरोध Bharat ने किया। हाल ही में रूस के कज़न में brics संगठन की हुई बैठक में सबसे ज्यादा जिस मेहमान ने चौंकाया वो थे turkey के राष्ट्रपति रेचेप तैयब erdogan, क्योंकि ये नेटो का भी मेंबर है और यहाँ brics में भी हिस्सा लेना चाह रहा है, ज्वाइन होना चाह रहा है। turkey नेटो का सदस्य है। ऐसे में पश्चिम विरोध संगठन माने जाने वाले brics की बैठक में turkey के राष्ट्रपति रेचेप तैयब erdogan की मौजूदगी को लेकर हाल ही में रूस के कजान में brics संगठन की हुई बैठक में सबसे ज्यादा जिस मेहमान ने चौंकाया वो थे turkey के राष्ट्रपति रेचेप तैयब erdogan. क्योंकि brics summit में देखिए एक तरफ तो brics काउंटर करने के लिए यूएस डॉलर को काउंटर करने के लिए brics बनाया गया है, turkey जो है वो नेटो मेंबर है, तो ये दोनों तरफ ज्वाइन होना चाह रहा है। turkey तो बहुत पहले से नेटो मेंबर है और brics का भी मेंबर बनना चाह रहा है। turkey नेटो का सदस्य है। ऐसे में पश्चिम विरोधी संगठन माने जाने वाले brics की बैठक में turkey के राष्ट्रपति रेचेप तैयब erdogan की मौजूदगी को लेकर यूरोप के कई देशों ने आपत्ति जताई है। brics की शुरुआत केवल पांच देशों से हुआ था, ब्राजील, रूस, चीन और दक्षिण अफ्रीका के साथ हुई थी। लेकिन पिछले साल brics समूह ने चार नए सदस्यों का यहाँ पे ज्वाइन किया, जैसे कि इजिप्ट, इथोपिया, ईरान और संयुक्त अरब अमीरात को शामिल किया गया था, जिसके बाद इसे brics प्लस के नाम से जाने जाने लगा। turkey को अभी तक brics संगठन की सदस्यता हासिल नहीं हुई है। जर्मन अखबार बिल्ड की एक रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि Bharat ने turkey के brics में शामिल होने का विरोध किया। रिपोर्ट में कहा गया कि चूंकि turkey की Pakistan से करीबी है, Bharat नहीं चाहता है कि उसे इस संगठन में शामिल किया जाए, क्योंकि turkey जो है वो Pakistan का सपोर्ट करता है, बार बार कश्मीर का इशू उठाता है। पर कुछ दिन पहले ही एक कॉन्फ्रेंस में turkey जो है वो कश्मीर का इशू नहीं उठाया था। ये चाह रहा था turkey कि हम brics में ज्वाइन हों और उसमें Bharat मेरा मदद करे, इस कारण से वो चाहता था कि हम Bharat का आलोचना नहीं करें। पर ये हर समय कुछ महीना या हर साल में ये हर बार Pakistan का साथ देते हैं और कश्मीर का इशू उठाते हैं। हालांकि turkey के विदेश नीति के जाने माने विश्लेषक और पूर्व राजनयिक सिनान अलेजन ने कहा, इस दावे को खारिज किया। जर्मन अखबार की रिपोर्ट में उनके हवाले से लिखा गया था कि भारत ने तुर्की की brics सदस्यता को खारिज किया है। सिनान ने कहा कि रिपोर्ट में तुर्की के कूटनीतिक मामले में उनके बयान को गलत तरीके से पेश किया गया है। तुर्की के राष्ट्रपति कार्यकाल ने भी कहा कि रूस के कजान में हुई बैठक में brics में विस्तार को लेकर कोई बातचीत नहीं हुई। तुर्की के राष्ट्रपति कार्यकाल की तरफ से ये भी कहा गया है कि भारत के तुर्की की brics सदस्यता का विरोध करने वाली बात बिल्कुल बेबुनियाद है। जर्मन अखबार बिल्ड ने अलेजन को कोट करते हुए लिखा था कि भारत ने तुर्की के brics में शामिल होने के आवेदन को खारिज कर दिया है। बिल्ड की रिपोर्ट में अलेजन का हवाला brics के एक भीतरी सूत्र के तौर पर दिया गया था, जबकि अलेजन एक थिंक टैंक के कार्यकर्ता, एक पूर्व टर्किश डिप्लोमेट हैं। वो टर्किश डिप्लोमेट है जो जिन्होंने ये बोला कि India जो है brics summit में turkey को block कर दिया है, यहाँ पे ज्वाइन होने नहीं दिया जा रहा है। पर ये जो बयान है ये बेबुनियाद है, ये turkey तरफ से बोला जा रहा है। अलेजन ने कहा ये बात सही है कि भारत तुर्की से एक दूरी बनाकर चल रहा है, लेकिन brics की बैठक में तुर्की की सदस्यता के मुद्दे पर वोटिंग ही नहीं हुई है, तो फिर भारत के वीटो का सवाल ही नहीं उठता है। वहाँ पे वीटो अगर कर देगा तो फिर वहाँ ज्वाइन नहीं हो पाएगा। अलेजन ने कहा brics के तेजी से हो रहे विस्तार को लेकर कई और देश भी भारत की तरह चिंतित है और इस मुद्दे पर अभी तक सबके बीच सहमति नहीं बन पाई है। और यहाँ पे turkey का जो मेन कारण है हमको लगता है ज्वाइन होने का, क्योंकि turkey का इकोनॉमी अच्छा नहीं है और turkey पैसा कमाना चाहता है। जहाँ भी पैसा, जहाँ भी इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का बात आए, जहाँ भी एक दूसरे देश से व्यापार का बात आए, तो turkey जो है वो बहुत जल्दी ही सब चीज़ भूल जाता है कि क्या मैटर है, क्या दुश्मनी है, वो हाथ मिला लेता है। रिपोर्ट्स के मुताबिक brics के सोलहवें शिखर सम्मेलन से पहले तुर्की ने औपचारिक रूप से brics में शामिल होने वाले आवेदन दिया था। brics में ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका संस्थापक सदस्य हैं, जबकि ईरान, इजिप्ट और इथोपिया और यूरोप यूएई को हाल ही में इसमें जगह दी गई है। हालांकि तुर्की का आवेदन पर बात आगे नहीं बढ़ पाई है। Pakistan ने भी दी थी brics से जुड़ने की अर्जी। Pakistan ने पिछले साल brics की सदस्यता के लिए औपचारिक तौर पर आवेदन किया था। brics में शामिल होने के लिए Pakistan ने कुछ शीर्ष राजनयिकों से समर्थन हासिल करने के लिए कई brics देशों का दौरा भी किया था। हालांकि चीन और रूस के समर्थन के बावजूद Pakistan को brics समूह में एंट्री नहीं मिली है। अगर कोई भी देश जो पांच देश जो मिल के brics बनाए हैं उसमें से कोई भी अगर वीटो कर देता है, कोई भी मना कर देता है, तो उसमें ज्वाइन नहीं हो पाएगा। यहाँ तक कि Pakistan को brics संगठन के नए पार्टनर देशों की लिस्ट में भी जगह नहीं मिली है। वहीं तुर्की को पार्टनर देशों में शामिल किया गया है। Pakistan को पूरी उम्मीद थी कि भारत के विरोध के बावजूद रूस और चीन के समर्थन से उनके लिए brics के दरवाजे खुलेंगे। ऐसा भी कहा जा रहा था कि भारत भी Pakistan की brics सदस्यता का शायद समर्थन कर सकता है। हालांकि ऐसा कुछ नहीं हुआ है। brics में शामिल होने को क्यों बेकरार है नाटो का मेंबर तुर्की? तुर्की क्यों चाहता है कि brics में ज्वाइन हो जाए? इस कदम के पीछे क्या है erdogan का प्लान? brics शिखर सम्मेलन 22 से लेकर 24 अक्टूबर तक रूस के शहर कजान में आयोजित किया जा रहा था। मेजबान रूस ने इस सम्मेलन के लिए तुर्की के राष्ट्रपति को भी बुलाया। तुर्की के राष्ट्रपति रेसेप तैयब erdogan के समिट से इतर रूस, भारत और चीन के नेताओं से बैठक हो सकती है। तुर्की और रूस के रिश्ते इतिहास में बहुत सहज नहीं रहे। पहले जो है दोनों के बीच में, तुर्की और रसिया के बीच में जो दोनों देशों के बीच में सहज ठीक नहीं था, बातचीत ठीक नहीं था। 1940 के दशक की शुरुआत में turkey खुद को अमेरिका के सहयोगी के तौर पर स्थापित करते हुए नाटो में शामिल हुआ था। नाटो शीत युद्ध के दौरान सोवियत हमले के खिलाफ यूरोप की रक्षा के लिए बना सैन्य गुट था। ऐसे में रूस से turkey के नज़दीकी नहीं हो सकी, लेकिन बीते कुछ वर्षों में turkey और रूस के रिश्ते बदले हैं। साल 2003 में सत्ता में आने के बाद से turkey के राष्ट्रपति रेसेप तैयप erdogan ने नए दोस्त बनाने पर ध्यान दिया है। turkey ने चीन, रूस और ईरान जैसे अमेरिकी प्रतिबंधों से संबंध बेहतर किए हैं। turkey BRICS में भी शामिल होने की कोशिश में है, जिसे पश्चिम का मुकाबला करने वाला ग्रुप कहा जाता रहा है। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक यूरोपीय संघ में शामिल होने की अपनी दशकों पुरानी कोशिश में प्रगति की कमी पर निशाना का हवाला देते हुए turkey ने औपचारिक रूप से BRICS में शामिल होने की इच्छा जाहिर की है। erdogan के इस कदम का मकसद turkey के वैज्ञानिक प्रभाव, वैश्विक प्रभाव को बढ़ाना और पारंपरिक पश्चिमी सहयोगी से इतना इतर नए संबंध बनाना है। erdogan के प्रशासन के अधिकारियों को लगता है कि BRICS में शामिल होने से रूस और चीन के साथ turkey के आर्थिक संबंधों में सुधार हो सकता है, इसलिए erdogan रूस में BRICS शिखर सम्मेलन में भाग ले रहे हैं और लिए भी थे। आर्थिक जो संबंध है उनको सुधारने के लिए तुर-, turkey जो है यहाँ BRICS में ज्वाइन होना चाहता है और Bharat इसलिए भी शायद Bharat विरोध भी कर सकता है, जैसे कि Pakistan के साथ ये सपोर्ट करता है और Pakistan, ईरान ये सब जैसा अगर और जैसे चाइना, इन लोगों का सोच एक जैसा मिलता है। अगर वो लोग का सोच Bharat से मिलता नहीं है, वैसा अगर BRICS में ज्वाइन होता है वैसे वैसे देश, तो Bharat के लिए बहुत खराब होगा, आगे चल के बहुत दिक्कत होने वाला है। इसलिए हो सके तो शायद हमको लगता है कि Bharat विरोध करेगा, वीटो पावर का यूज करेगा और ज्वाइन होने नहीं देगा Pakistan को। पश्चिम के साथ turkey के संबंध। turkey के लिए शीत युद्ध के दौरान रूस एक शत्रुतापूर्ण पड़ोसी था। इससे turkey शक्तिशाली पश्चिमी ताकतों की ओर झुका, लेकिन एक दशक पहले turkey ने अपने पश्चिमी सहयोगियों के साथ संबंध खराब होने शुरू हो गए। erdogan ने पश्चिमी सरकारों पर 2013 में अरब स्प्रिंग विद्रोह के मद्देनजर turkey में सरकार विरोधी प्रदर्शन का समर्थन करने का आरोप लगाया था। इसके बाद चीजें खराब होती रही। अमेरिका के 2014 सीरिया में कुर्द आतंकवादियों को हथियार की आपूर्ति की। इसके बाद अक्टूबर 2015 में अमेरिका और फिर जर्मनी ने turkey से हवाई सुरक्षा वापस ले ली। साल 2016 में अमेरिका स्थित एक मौलवी के अनुयायियों द्वारा उनकी सरकार को गिराने के असफल प्रयास के बाद erdogan की पश्चिमी विरोधी बयानबाजी तेज हो गई। इसी वर्ष turkey के यूरोपीय संघ में शामिल होने पर बातचीत रुक गई। एक साल बाद turkey ने रूसी मिसाइल रक्षा प्रणाली एस फोर हंड्रेड खरीदी। इस सौदे के बाद अमेरिका ने turkey को एफ थर्टी फाइव लड़ाकू विमान खरीदने से रोक दिया। इन घटनाओं के बाद इजराइल के गाजा पर हमला हमले ने turkey को अमेरिका और पश्चिमी से दूर ढकेलने में अहम रोल निभाया। turkey बना रहा है नए संबंध। turkey ने हालिया वर्षों में अमेरिका, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका में दर्जनों राजनयिक मिशन खोले हैं। erdogan विश्व मामलों में एक प्रमुख भूमिका चाहते हैं। ऐसे में वह तुर्की को शंघाई सहयोग संगठन में शामिल होने वाला पहला नाटो सदस्य बनाने की कोशिश में है। तुर्की और रूस बीते कुछ वर्षों में प्रमुख आर्थिक भागीदार बन चुके हैं। रूस ने पिछले साल तुर्की के प्राकृतिक गैस आयात का बयालीस प्रतिशत हिस्सा हासिल किया। इसके अलावा तुर्की तीसरा परमाणु ऊर्जा संयंत्र बनाने के लिए चीन के साथ बातचीत कर रहा है। तो I hope कि आपको इस वीडियो से सारा कुछ समझ में आ गया होगा कि जो ये आर्टिकल आ रहा है कि India ने यहाँ पे block कर दिया है तुर्की का रास्ता brics में यहाँ ज्वाइन होने के लिए, तो ये जो है गलत news है। यहाँ पे turkey की तरफ से यहाँ क्लियर किया गया है कि ये news बेबुनियाद है, ऐसा कुछ नहीं हुआ, ऐसा बात वहाँ उठा ही नहीं था कि Bharat उसमें वीटो पावर यूज़ कर सके। और यहाँ पे देखिए आगे चल के हमको नहीं लगता है कि Pakistan को इसमें ज्वाइन किया किया जाएगा, क्योंकि Bharat बार बार वीटो पावर यूज़ कर देगा, Pakistan को ज्वाइन होने नहीं देगा। नमस्कार। Now India reject Turkey's BRICS membership bid. तो यहाँ पे news आ रहा है, खबर आ रहा है कि India जो है वो रिजेक्ट कर दिया है turkey जो brics membership चाहता था कि brics membership में हम ज्वाइन हो जाएं, वो turkey का रिजेक्ट कर दिया गया है India की तरफ से। ऐसा कहना है, बहुत सारे यहाँ पे आर्टिकल में पब्लिश किया जा रहा है। पर एग्जैक्टली हुआ क्या है इसी बारे में आज हम वीडियो में बात करने वाले हैं, किस कारण से India जो है रिजेक्ट किया गया है। और वहाँ brics का नियम है कि अगर पांच brics मेन पांच देश जो brics के हैं मिल के जो brics बना है, उसमें से अगर किसी ने भी पुल आउट किया, किसी ने भी वोट नहीं किया उसको इसमें ज्वाइन करने के लिए, तो वो ज्वाइन नहीं हो पाएगा। तो ऐसा कहा जा रहा है India के द्वारा रिजेक्ट कर दिया गया है turkey को। Bharat ने तुर्की को brics में नहीं होने दिया शामिल। जर्मन अखबार के दावे पर पूर्व राजनयिक ने क्या कहा? तुर्की नेटो का सदस्य देश है। आपको मालूम होना चाहिए कि turkey जो है वो एक तरफ जो उसका देश है वो लगता है यूरोप की तरफ और एक मिडिल ईस्ट की तरफ लगता है। तो turkey जो है वो बहुत पहले से नेटो का मेंबर रहा है और अभी भी है।